हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे PRT syllabus of science. Science का जो पीआरटी का syllabus होने वाला है सीबीटी एग्जाम डीएवी के लिए आपने भरा होगा, उसके बारे में हम लोग यहाँ जानेंगे। प्लस में ये भी जानेंगे कि आपका क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होगा, या तो आप पीआरटी के लिए भरे हैं या पीजीटी के लिए भरे हैं या और भी कोई पोस्ट के लिए टीजीटी पीजीटी जो भी पोस्ट है या एलडीसी और भी बहुत सारे नॉन टीचिंग स्टाफ है, तो उनका आ, क्या होगा। देखिए नॉन टीचिंग वाला का बेसिकली हमको उतना आइडिया नहीं है क्योंकि उससे हम थोड़ा सा सर्च नहीं किए हैं कि क्या है कैसे, तो उनका मार्क्स के बारे में भी हमको आइडिया नहीं। लेकिन आप जो सब्जेक्ट से भरे हैं ना वही सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कुछ अलग नहीं रहेगा। और लेकिन इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे जो पीआरटी में साइंस के लिए अप्लाई किए हुए हैं बेसिकली उनका syllabus क्या होने वाला है। तो देखिए syllabus के बारे में यहाँ पे मेरे पास भी ऐसा कुछ कंफर्मेशन नहीं था कि यही पोर्शन से आपका आने वाला है, लेकिन मैंने यहाँ पे जो लिख कर रखा है लगभग आपका यही टॉपिक रहेगा, इससे एक्स्ट्रा कुछ नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत रहेगा तो आप पढ़ लीजिएगा एक्स्ट्रा, क्योंकि आ, ये भी जो है ना ऐसा syllabus का कुछ दिया नहीं है हमारे पास कि यही आपका यही इतना ही पोर्शन आपको कवर करना है, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे बस मैंने अपने एक अपने हिसाब से किया है कि जो कि हम लोग जो डे टू डे लाइफ में अगर आप टीचिंग पढ़ा रहे होंगे कोई स्कूल में तो आप साइंस को कवर कर रहे हैं, तो यहाँ तक मैंने एट क्लास तक का साइंस का लगभग टॉपिक्स को यहाँ पे लिख कर रखा है। और प्लस में एसआई यूनिट जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंस होता है, और ये चीज़ आपको जानना जरूरी है। बस हम आपको ये चीज़ बता दिए कि आपका एसआई यूनिट क्या क्या आएगा, इसके अलावा भी आप कवर कर लीजिए, बस एक एग्जाम्पल में मैंने यहाँ लिख कर रखा है। तो चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारा syllabus क्या होने वाला है उस चीज़ को। अगर आप मेरा चैनल पर न्यू है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको इस तरह का वीडियोस अपलोड किया जाता है। किसी भी तरह का कोई कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट करके कमेंट कीजिए, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा, इतना श्योर रहिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा क्या है कि ये सीबीटी एग्जाम हम लोग जान रहे हैं, फेज़ वन में हमारा क्या होने वाला था, आ, ये पेपर वन और ये फेज़ वन में देखिए हमारा जो एग्जाम होने वाला है सीबीटी एग्जाम, वो दो पेपर में कंडक्ट करवाएगी, ठीक है, जो कि हम एक ऑलरेडी इस पे वीडियो बना चुके हैं, आप उसको चेकआउट भी कर सकते हैं। फेज़ वन में आपका दो पेपर है, जो कि एक आपका फोर्टी थर्टी मार्क्स का है, दूसरा आपका फिफ्टी मार्क्स का है। तो जो दूसरा वाला पेपर टू है आपका, ठीक है, जो पेपर टू है आपका, पेपर टू में आपका जो सब्जेक्ट होगा उससे रिलेटेड आपका यहाँ पे क्या होगा, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जैसे मेरा साइंस है या आपका साइंस है, तो साइंस का सिर्फ पीआरटी के लिए हमने यहाँ पे लिखा है कि अगर आपका साइंस है तो देखिए ये सब जो टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं यही सब टॉपिक्स लगभग रहेंगे, इसके अलावा भी हो सकता है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि, और ये एग्जैक्ट ऐसा नहीं कि यही डीएवी दी है तो यही syllabus होगा, इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, लेकिन हाँ आप इतना को कवर कर लीजिएगा तो लगभग आपका फिफ्टी परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। फिफ्टी से एक्स्ट्रा मान के चलो, बाकी आप एक्स्ट्रा पढ़ लीजिएगा उसको, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं वन बाई वन करके। देखिए ये क्रॉप प्रोडक्शन है आपका, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, ये क्लास एट की वीडियो, क्लास एट का चैप्टर्स है, तो आप इसको देख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है।
क्रॉप प्रोडक्शन में कुछ कुछ मेन मेन पॉइंट्स को आप कवर कर लीजिएगा और हो जाएगा आपका, इसमें भी ज़्यादा डीपली आपको नहीं पढ़ना है। प्लस में नेक्स्ट है कंबंशन एंड फ्लेम, ये भी आपका चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ये भी क्लास एट का है। रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स और प्लांट्स, ये भी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको भी आप अच्छे से कवर कीजिएगा, ठीक है। देखिए फोर्स और प्रेशर, इसमें एसआई यूनिट को देख लीजिएगा, और फोर्स का बहुत सारे फोर्स होते हैं, एक आपका नॉन कॉन्टेक्ट होता है, कॉन्टेक्ट फोर्स होता है, ये सब सारा कुछ देख लीजिएगा। और ये सबसे आएगा लगभग, आप साइंस के टीचर हैं तो आप बना लीजिएगा इसको, इतना उम्मीद है क्योंकि आप रेगुलर होंगे तो। और देखिए एक साउंड चैप्टर है जो कि ये बेसिकली क्लास एट में भी है और क्लास नाइन्थ में भी है। तो साउंड चैप्टर आपको क्लास एट लेवल तक नहीं करना है, आपको क्लास नाइन लेवल तक करना है। और क्लास नाइन में भी जो आपका चैप्टर दिए हुए हैं साउंड साउंड का, तो भी ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। मेरा एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है साउंड का, आप उसको देख लीजिएगा तो आपको सारा क्लियर हो जाएगा और उससे एक्स्ट्रा कुछ नहीं पूछने वाला है उसमें, ठीक है। उससे एक्स्ट्रा कुछ नहीं आएगा। उसका एसआई यूनिट होगा, जैसे वेवलेंथ हो गया, फ्रीक्वेंसी हो गया, ये सब का एसआई यूनिट आप अच्छे से देख लीजिएगा। प्लस में साउंड को अच्छे से देख लीजिएगा, उससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस आएंगे, ऑडिबल रेंज, इनऑडिबल रेंज हो गया, ये सब सारा चीज़ देख लीजिएगा, ओके। ये ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपका क्या है यहाँ पे फ्रिक्शन, जो कि फ्रिक्शन आप पढ़ लीजिएगा खुद से, नॉर्मल एट क्लास तक भी पढ़ेंगे तो भी हो जाएगा आपका। लाइट चैप्टर आपका ये देखिए क्लास एट और क्लास टेंथ का, टेंथ में भी है, तो टेंथ तक इसको आपको कवर करना है, ठीक है। टेंथ तक कवर कर लीजिएगा, that means कि आपका कहीं से भी क्वेश्चन आएगा पूछे पूछेगा तो आपको दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आप क्लास एट में भी अच्छे से पढ़ेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है। और कौन सा बुक से पढ़ना है ये भी आपको हम बताएंगे अभी, ठीक है। नेचुरल फेनोमेना, नेचुरल फेनोमेना में आपका आ जाता है, बहुत सारा चीज़ आ जाता है, जैसे कि इसमें आप देखेंगे तो बिजली कैसे कड़कती है, ठीक है, जो बादल गरजते हैं उसका क्या है, प्लस में Earthquake हो गया। Earthquake का भी मैंने वीडियो एक बनाकर डाला है, आप देख लीजिएगा, सर्च कीजिएगा, मेरा वीडियो आएगा। और उसमें भी आप आ, ये क्या बोलते हैं, हम देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, आप उसको देख लीजिएगा, वो भी आपको समझ में आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा Earthquake के बारे में। तो उससे भी रिगार्डिंग क्वेश्चन आएगा तो आप उसमें भी बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका न्यूट्रिशन इन एनिमल्स और प्लांट्स, ये दोनों, ये भी Important chapter है आपके, ठीक है। हीट, हीट चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है, ये क्लास एट का वीडियो है, ये भी चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप, आप कवर कर लीजिएगा, हीट से भी आ सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट आप देखिए एसिड बेस एंड सॉल्ट, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके रहेंगे, ठीक है। देखिए एक इससे ज़्यादा क्वेश्चंस रहेगा, लाइट चैप्टर से रहेगा, नेचुरल फेनोमेना हो गया और आपका reproduction in animals and plants हो गया, ये सब आप कवर कीजिएगा अच्छे से, ठीक है। Physical change and chemical change, इससे भी क्वेश्चंस होंगे, लेकिन और सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपका रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म, इससे भी आपका क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सॉइल से क्वेश्चंस रहेंगे आपके, ठीक है। सॉइल से उतना ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं रहेगा, मेन मेन टॉपिक आपको लग रहा है कि ये मेन है तो उससे आप कवर कर लीजिएगा, आपका हो जाएगा। हैबिटाट और एडेप्टेशन, इससे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें भी जो जो चीज़ दिया हुआ है एनिमल्स के बारे में कि हैबिटेट, एंड हम लोग जानते हैं कि हैबिटेट क्या होता है, natural home of the animals, और एडेप्टेशन जो एनिमल्स अपने अकॉर्डिंग सर्वाइव करने के लिए उनमें एडेप्ट किया जाता है, तो वो सब सारी चीज़ आप लोग जान रहे होंगे, तो वो भी आप देख लीजिएगा। टीथ एंड स्केयर, इससे देखिए क्वेश्चंस मिनिमम क्वेश्चंस होंगे टीथ एंड स्केयर से, ठीक है। मैग्नेट से आपका क्वेश्चंस देखने को मिलेगा, ठीक है, मैग्नेट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा है इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट, इससे भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। कंपोनेंट्स ऑफ फूड, ये वाला भी आप देख लीजिए, क्योंकि क्योंकि इसमें आपका विटामिन ए बी सी से क्या मिलता है, कैसे कौन सा सोर्सेस है, ये सब आपका जरूर आएगा। कंपोनेंट्स ऑफ फूड्स को अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। तो आपने देखिए हम जितना भी यहाँ टॉपिक्स लिख कर रखें इसको आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा, आपका श्योर रहिए कि आपका क्या होगा कि लगभग आपका क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए आपको टेंशन नहीं रहेगा, आपका ये जो एग्जाम होने वाला है उसमें आप क्वालिफाई कर जाओगे, तो इतना आप याद रखेंगे। प्लस में आपको एसआई यूनिट अलग से लिख कर, मैंने यहाँ कुछ लिखा है, करंट हो गया, फोर्स हो गया, wavelength, frequency, time period, energy हो गया, तो ये सब एक हम एज एग्जाम्पल लिखें। बहुत सारे यूनिट है क्लास एट तक जितने भी यूनिट्स होंगे आप नेट से जाइए या कहीं से भी सर्च करके आप उसको अच्छे से रट लीजिएगा। एसआई यूनिट से आपका लगभग टू टू थ्री मार्क्स का आएगा, SI unit two to three marks का, आप इतना श्योर रहिए, ठीक है। तो इसमें आप देख लिए कि आपको लगभग टॉपिक्स हम बता दिए हैं syllabus, अब आपको इतना तो पता चल गया होगा, इतना आइडिया हो गया होगा कि अब हमको पढ़ना क्या है, क्योंकि डीएवी वाला क्लियर नहीं करते हैं और हम लोग को समझ ही में नहीं आता क्या पढ़ना है। तो ये मैंने खुद से एक अच्छे से लिख कर तब वो आपको हम बता रहे हैं। तो अब इसके अलावा पहले इसको कवर कीजिए, उसके बाद जो आपके पास नॉलेज है वो तो है ही है एक्स्ट्रा, इसको पढ़ लीजिएगा अच्छे से, आपका हो जाएगा। साइंस के लिए टेंशन नहीं लेना है। और क्लास टेंथ का जो जो पढ़ना था, क्लास नाइन्थ का पढ़ना था, हम आपको बता दिए। क्लास नाइन्थ में आपका जो सब्जेक्ट है उस हिसाब से पढ़िए, साइंस है तो आपको सभी कवर करना होगा, है ना। और अब हम बात करते हैं कि आपका इसमें मार्क्स में क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होगा। तो देखिए हम लोग जान रहे हैं कि हमारा जो एग्जाम होने वाला है थर्टी मार्क्स का रहेगा। इंग्लिश वाले के लिए तो टोटल एटी मार्क्स का इंग्लिश ही रहेगा, चाहे पीआरटी रहे, टीजीटी रहे, पीजीटी रहे, ठीक है, तो उनके लिए तो ज़्यादा अच्छा है। बात करते हैं थर्टी मार्क्स में आपका इसमें एक जनरल इंग्लिश होगा और एप्टीट्यूड होगा, जो कि रीजनिंग टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। तो इसमें लगभग मान के चलिए फिफ्टीन मार्क्स का आपका जनरल इंग्लिश और फिफ्टीन मार्क्स का एप्टीट्यूड होगा। अब बात करते हैं जो हमारा फिफ्टी मार्क्स जो बच जा रहा है, टोटल एटी मार्क्स का एग्जाम होने वाला, तो फिफ्टी मार्क्स से हमारा ये साइंस से, साइंस सब्जेक्ट से क्वेश्चंस होंगे। तो फिफ्टी प्लस टोटल हमारे एटी मार्क्स हो गया। इसमें आई थिंक ट्वेंटी मार्क्स और होगा, लेकिन ट्वेंटी मार्क्स जो आपने फॉर्म को फिलअप किया है, फॉर्म का फिलअप एक तरह से मेरिट बनेगा। अगर आपका सीटेट है तो सीटेट का मार्क्स के हिसाब से मेरिट बनेगा, तो उस हिसाब से आपको दिया जाएगा ट्वेंटी मार्क्स, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स, ठीक है।
अगर बाई चांस आपका 100 मार्क्स का होता है एग्जाम, सारा चीज़ 80 मार्क्स का होता है, तो 80 में आपको लगभग 50% मान के चलिए कि आपको 50% मिनिमम, हम ये ज़्यादा हो सकता है 60% के लगभग आपको मार्क्स लाना होगा, मिनिमम 50%, तब जाकर आप क्वालिफाई करेंगे। तो इतना मान माइंड में आप फिट कर लीजिए कि 50 से आपको एबव लाना है, ठीक है। तो यही आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर और भी किसी कोई भी और लेवल का देख रहे हैं मेरा वीडियो, टीजीटी हो या पीआरटी हो या पीजीटी हो, और कोई सब्जेक्ट से आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपको ट्राई करेंगे कि आपको कम से कम इतना आइडिया दे दे कि आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। और बाकी एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, और कमेंट करके हमको बताइए किसका कितना मार्क्स आ रहा है एग्जाम होने के बाद, ठीक है। Bye, take care everyone.